Hello friends, welcome to my YouTube channel IAS yatra. Friends, आज के टॉपिक में हम बात करेंगे सैन इसिड्रो आंदोलन के विषय में। ये चर्चा में क्यों बना हुआ है, न्यूज़ में क्यों है। तो फ्रेंड्स, यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलते हैं फ्रेंड्स और जानते हैं चर्चा में क्यों बना हुआ है, लेकिन उससे पहले इसको देख लेते हैं मैप में इसकी लोकेशन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे यूएसए अर्थात नॉर्थ अमेरिका और यहाँ पे नीचे आपको साउथ अमेरिका मिल जाएगा। और ये जो मध्य अमेरिका है, मैक्सिको, होंडुरास, निकारागुआ, उसके आपको पूरब में अर्थात क्यूबा की लोकेशन आपको यहाँ अटलांटिक ओशियन में मिल जाएगी। यहाँ पर अटलांटिक ओशियन को देख सकते हैं। तो चलते हैं फ्रेंड्स आगे और जानते हैं चर्चा में क्यों है। तो सैन इसिड्रो आंदोलन की शुरुआत दो वर्ष पूर्व हुई थी और अब यह राष्ट्र के भीतर और बाहर दोनों जगह क्यूबा के असंतुष्टों के लिए एक मंच बन गया है। बैकग्राउंड जान लेते हैं थोड़ा इस आंदोलन का। सैन इसिड्रो आंदोलन डिक्री 349 के माध्यम से कलात्मक कार्यों को लेकर राज्य सेंसरशिप का विरोध करने के लिए दो वर्ष पहले वर्ष 2018 में शुरू किया गया था। डिक्री 349 एक ऐसा कानून है जो क्यूबा की सरकार को ऐसी सांस्कृतिक गतिविधि को प्रतिबंधित करने के लिए शक्तियां देता है जिसे उसने मंजूरी नहीं दी थी। इस डिक्री के खिलाफ विरोध के लिए कलाकार, कवि, पत्रकार, कार्यकर्ता सैन इसिड्रो में एकत्र हुए। यह एक श्वेत बहुमत वाला इलाका है जो हवाना के सबसे गरीब और सांस्कृतिक रूप से सक्रिय क्षेत्रों में से एक है। वर्तमान स्थिति का कारण जान लेते हैं। एमएसआई के एक एफ्रो क्यूबन सदस्य रैपर डेनिस सोलिस को पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिए जाने के कारण क्यूबा में व्यापक विरोध प्रदर्शन और हड़ताल की स्थिति बन गई। वैश्विक परिदृश्य जान लेते हैं। विभिन्न राष्ट्रों की सरकारों और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठनों जैसे एमनेस्टी इंटरनेशनल ने क्यूबा में मानवाधिकारों को लेकर चिंता जाहिर की है। कई देशों में क्यूबा के प्रवासियों ने आंदोलन के समर्थन में रैलियां निकाली। क्यूबा सरकार का रुख क्या है ये जान लेते हैं। क्यूबा सरकार का आरोप है कि यह आंदोलन संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा वित्त पोषित है, अर्थात यूएसए द्वारा इसको फंड किया जा रहा है और इसका उपयोग राज्य की कानून व्यवस्था को भंग करने के लिए किया जा रहा है। भारत क्यूबा के संबंध कैसे हैं ये जान लेते हैं। क्यूबा के साथ भारत घनिष्ठ, मधुर और ऐतिहासिक संबंध साझा करता है और दोनों देश गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापक सदस्य हैं। वर्ष 1959 में क्यूबा अर्जेंटीना के guerrilla commander Ernesto Che Guevara ने भारत का राजनयिक दौरा किया और तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उनका स्वागत किया था। वर्ष 2019 में भारत ने क्यूबा के खिलाफ अमेरिकी प्रतिबंधों को हटाने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा में पेश किए गए प्रस्तावों का समर्थन किया था। तो काफ़ी गहरे संबंध हैं भारत और क्यूबा के बीच। वर्ष 2019 में भारत के राष्ट्रपति की क्यूबा यात्रा के दौरान भारत और क्यूबा जैव प्रौद्योगिकी अर्थात बायोटेक्नोलॉजी, होम्योपैथी और चिकित्सा की पारंपरिक प्रणाली के क्षेत्रों में सहयोग करने पर सहमत हुए हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको आज की वीडियो से ज़रूर कुछ जानने को, सीखने को मिला होगा। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की daily current affairs से रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए। और फ्रेंड्स, तब तक के लिए गुड बाय। यदि आपके कोई सवाल हैं, कोई क्वेश्चन है तो उसको आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हमें उसका आंसर देने में खुशी होगी और मैं उसका आंसर जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। तो thank you friends, thank you for watching.